नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 22 जून 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो ठहराव आपके जीवन में बहुत बेहतरीन तरीके से आया हुआ है। या हो सकता है आपको वो ठहराव दिख रहा हो या ये भी हो सकता है कि वो ठहराव ना दिख रहा हो। अगर दिख रहा है तो आप और ग्राउंडेडनेस के लिए काम कर सकते हैं और अगर आपको लग रहा है कि आपके जीवन में ठहराव या बदलाव नहीं है तो आपको वो परिस्थितियों का आकलन करना चाहिए, क्योंकि आपके लिए बीते कई वर्षों से, महीनों से परिस्थितियां तो बेटर, अम, एक डेवलपमेंट लेकर आई हैं। उसका आकलन करना, परिस्थिति को समझना आपके हाथ में है। लेकिन अगर आप अपनी परिस्थितियों को जैसी हैं वैसे समझेंगे, उनका सही तरह से अगर आप आकलन करेंगे तो आप आगे की तरफ बढ़ पाएंगे और आगे की तरफ आप अपनी स्ट्रैटेजी बना पाएंगे। बिजनेस एक्सपेंशन की परिस्थिति आपके लिए लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल इश्यूज भी पॉजिटिविटी के साथ लेकर आ सकता है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए सब तरफ से पॉजिटिविटी लेकर आ सकता है। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने उन सभी तथ्यों को भी रिव्यू करके आगे बढ़ सकते हैं और कोई बेहतर तरीके से एक फाइनेंशियल डिसीजन ले सकते हैं जो लंबे समय में आपके लिए लाभदायक साबित हो सकता है। परिवार की स्थिरता की अगर मैं बात करूं तो लंबे समय से चल रहा अगर कोई पारिवारिक डिस्प्यूट होगा तो अब वो भी साझा होता हुआ नजर आएगा। लंबे समय से अगर आप अपने माता-पिता से किसी विचारधारा, विचार या किसी मत को लेकर कोई डिस्कनेक्ट चल रहा था तो वो सिचुएशन भी अब आज के दिन साझा होते हुए नजर आएगी या रास्ता उसमें देखने को मिलेगा। बात करते हैं mithun राशि वालों के लिए। mithun राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पारिवारिक स्थिरता को लेकर आगे बढ़ने का है। साथ ही साथ नवीनतम परिस्थितियां कार्य क्षेत्र में भी आज के दिन आपको देखने को मिलेंगी। किस तरह से उनको अपने साथ ढालना है, अपने प्रति आपको पॉजिटिव बनाना है, परिवार के प्रति आपकी responsibilities, duties, at the same time अगर आप प्रोफेशनली भी आगे बढ़ना चाहते हैं, अपने आप को अपलिफ्ट करना चाहते हैं तो वो परिस्थितियां आपके लिए अच्छी सिचुएशंस बनी हुई हैं, बट आपको उसे एक्सप्लोर करना है। आज के दिन परिवार का साथ आपको और मजबूत बनाकर जा सकता है। छोटी मोटी डिस्प्यूट या कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो कार्य क्षेत्र में सेकंड हाफ के दौरान हो सकती है, वहां पर थोड़ा सा आपको ध्यान देने की जरूरत है, स्पेशली इन रिटन कम्युनिकेशन। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। परिस्थितियां अनुकूल हैं कर्क राशि वालों। लंबे समय से आपका कोई एक, एक मैटर ऐसा अगर चल रहा था जिसको लेकर आप उलझन में थे, चाहे वो कोर्ट केस हो, चाहे वो कोई फाइनेंशियल मैटर हो, चाहे कहीं आपके फंड्स ब्लॉक्ड हो, चाहे आप किसी प्रॉपर्टी को बेचने की कोशिश कर रहे हो, अब वो सारी परिस्थिति आपके कंट्रोल में है, रास्ता आपको मिल चुका है, बस उस पर आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत है। आज के दिन फाइनेंशियली भी आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपको देखने को मिलेंगी। मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं प्रबल रहेंगी। लंबे समय से चल रहा डिस्प्यूट भी जब आप शांत हो गया तो अब आप अपने ऊपर ध्यान दे पाएंगे। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी, परिवार का साथ आपको और मजबूत बनाकर जाएगा। अपने लिए भी डे एंड में आप टाइम निकालने के लिए आज के दिन सोच सकते हैं, जो आपको और मजबूत आगे आने वाले समय के लिए बनाएगा।
बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों, परिस्थितियां अनुकूल हैं, मन आपका शांत है, कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा है। माता पिता या परिवार के प्रति जो आपकी जिम्मेदारियां थी वो आपने अच्छे तरीके से निभाई हैं। जिस तरह से चल रहे हैं वैसे ही चलते चलिए, सब तरफ से आप अपनी सिचुएशंस को पॉजिटिव कर पाएंगे। साथ ही साथ जो लोग रियल एस्टेट या प्रॉपर्टी मैटर्स में निवेश करने की सोच रहे थे, आज के दिन आपको काफ़ी अच्छी डील मिल सकती है या उस पर आप काम कर सकते हैं। उसको लेकर अगर आप आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे आपकी सिचुएशंस अनुकूल हो रही हैं। साथ ही साथ आज के दिन अगर जो लोग ऋण आप लोगों ने लिया था, कोई लोन लिया था जिसकी आप रिपेमेंट कैपेसिटी आपकी जनरेट नहीं हो पा रही थी या रास्ता नहीं दिख पा रहा था, तो अब वो आपके लिए बनता हुआ नजर आएगा। कुल मिला के अब ये टाइम है कि आप अपने ऊपर, अपने परिवार के ऊपर, अपनी प्राथमिकताओं के ऊपर अब आप ध्यान देख सकते हैं। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। अनुकूलता कन्या राशि वालों आपके लिए बनी हुई है, मन आपका शांत रहेगा। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र में थोड़ी सी आपको ध्यान देने की जरूरत है। किसी एक इंपॉर्टेंट मुद्दे को लेकर हो सकता है आपसे कोई नेग्लिजेंस हो जाए, कोई एस्पेक्ट मिस हो जाए, तो वहां पर आज के दिन आपको अपनी सारी सिचुएशंस को रिव्यू करने की परिस्थिति है। साथ ही साथ आज के दिन पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। आपका मनमुटाव आपके किसी घनिष्ठ मित्र के साथ हो सकता है, दैट टू मिस कम्युनिकेशन अगर हो तो या मिसअंडरस्टैंडिंग हो तो आज के दिन अपने कम्युनिकेशन को क्रिस्टल क्लियर रखने की कोशिश करनी चाहिए। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। आपके लिए तुला राशि वालों आज का दिन सामान्य जाएगा, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। जैसी परिस्थितियां चल रही हैं वैसी ही चलती रहेंगी, लेकिन आप अपने और अपने परिवार के लिए काफ़ी अच्छी परिस्थिति ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं। साथ ही साथ नवीनतम परिस्थितियों के साथ अब आप जीवन के नए पड़ाव में आगे बढ़ रहे हैं, जो आपके लिए काफ़ी काबिल तारीफ है। जो भी आज अपने जीवन में आपने अपने लिए अख्तियार किया है वो आपने अपनी मेहनत से बनाया है। आप अपने लिए आज आज आपको अपने ऊपर गर्व होना चाहिए कि जहां पर आप अपने जीवन में हैं, आप इतनी विषम परिस्थितियों से निकल कर आए हैं और सूझबूझ का परिचय देकर सारी चीज़ों को अगर आप टैक्टफुली हैंडल करेंगे तो और अच्छी परिस्थिति आप अपने लिए बना पाएंगे। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों आपके लिए सिचुएशंस अनुकूल हैं। साथ ही साथ प्रोफेशनली काफ़ी बेटर अपॉर्चुनिटीज़ आज के दिन आपको देखने को मिल सकती हैं। उन्हें एक्सप्लोर करेंगे तो देखेंगे आपके लिए नवीनतम परिस्थितियां ऑलरेडी बनी हुई हैं। मन आपका शांत है, आप उन सभी तथ्यों को फिर से रिव्यू करके साझा कर पाएंगे, अपने लिए अपने पक्ष में कर पाएंगे। अगर कोई कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो हो, अगर कहीं परिवार के प्रति आपके कोई डिस्कनेक्ट चल रहा हो, कोई डिस्प्यूट में हो, वर्क का कोई स्ट्रेस हो, वो सारी सिचुएशन अगर आप अपने पर्सपेक्टिव को चेंज करेंगे तो आज के दिन आप किसी न किसी सोल्यूशन पे ज़रूर पहुंचेंगे। आज के दिन सेकंड हाफ के दौरान स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको सता सकती हैं, तो खान पान पे आपको नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। बदहजमी आपको हो सकती है, तो अपने पेट का या पेट संबंधित रोगों का आज के दिन आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। आज के दिन ओवर एग्जॉस्टेड आप रह सकते हैं, टायरिंग आपका रह सकता है। सेकंड हाफ के दौरान आपका शेड्यूल और ज़्यादा आपको परेशान कर सकता है। साथ ही साथ आपके ऊपर वर्कलोड ज़्यादा बढ़ सकता है, कार्य का भार आपके ऊपर हो सकता है, तो कैसे आपको इफेक्टिवली डेलीगेट करना है, कैसे सिचुएशंस को आगे लेकर जाना है, उस पर आपको विचार करने की सख्त ज़रूरत है।
आज के दिन उन सभी परिस्थितियों को आप अपने फेवर में ला सकते हैं जहां पर आपको लगता है कि आपको इन्वेस्ट करने के लिए आ, सारे एवेन्यूज़ को आपको सोचना पड़ रहा था। अब आपके सामने आज के दिन इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से एक बेहतरीन डील आ सकती है। आज के दिन माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति भी थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, परिस्थितियां अनुकूल हैं, मन आपका शांत है, सामान्यतः परिस्थिति चलेगी, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। लंबे समय से चल रहा जो भी आपका एक तनाव होगा या कहीं ना कहीं कोई कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन या कोई कोर्ट केस चल रहा होगा तो उसमें नेगोशिएट करने की आपकी परिस्थिति या तो प्रभावशाली बनेगी या इसका निस्तारण जल्दी से जल्दी हो जाएगा। साथ ही साथ नवीनतम परिस्थिति प्रोफेशनली आपको देखने को मिल सकती हैं, वो परिस्थिति को आपको एक्सप्लोर करना चाहिए। कोई कोई आपका मित्र, घनिष्ठ मित्र आपको कोई सूचना, संकेत और महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट सूचना दे सकता है जो आपके कार्य क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा लाभदायक सिद्ध हो सकती है। उसकी एडवाइस को आज के दिन आप चाहें तो एक्सप्लोर कर सकते हैं या उसे अपने जीवन में उतार सकते हैं। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां अनुकूल हैं कुंभ राशि वालों, कुछ खास आज के दिन नयापन नहीं होगा क्योंकि आपने ऑलरेडी अपनी लाइफ को सेट कर रखा है, एक ढर्रे पे, एक पैटर्न पे, एक, एक, एक डिसिप्लिन अप्रोच के साथ आप जीवन में आगे बढ़ रहे हैं। बीच बीच में थोड़ा बहुत तनाव आपको जीवन में देखने को मिल जाता है, लेकिन मैं कहूँगी वो भी कोई बहुत बड़ा एस्पेक्ट नहीं है, चिंता कर, करने का विषय नहीं है, क्योंकि आपने अपने स्ट्रेस को काबू कैसे करना है वो सीख लिया है। तो अगर आपने ये गुण अगर आपके अंदर आ गए हैं कि आप चीज़ों को लाइटली ले रहे हैं, स्ट्रेसफुल जोन से आप बाहर आ चुके हैं, क्योंकि अब आपको ये चीज़ पता है कि nothing is permanent in life, तो अगर आपको ये सूत्र समझ में आ गया है तो अब आपके लिए परिस्थितियाँ काफ़ी तरह से बेहतर हो गई हैं। प्रोफेशनली भी आपके लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, उसको एक्सप्लोर करना आज के दिन बनता है। जिस तरह से आप चल रहे हैं वो काफ़ी काबिल तारीफ है। आपकी अप्रोच को आज के दिन आप और बेटर करने के लिए अपने मन को शांत करने की कोशिश कर सकते हैं, अब चाहे आप वो मेडिटेशन से करें या फिर आप रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस से करें। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। आपके लिए अनुकूलता बनी हुई है मीन राशि वालों, मन आपका शांत है, सब तरफ से प्रबलतम परिस्थिति बनी हुई है। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति अगर आप चिंतित रह रहे थे तो वो सिचुएशन अब आपके फेवर में है। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव भी अब साझा होता हुआ नजर आएगा, कोई ना कोई सोल्यूशन आपको देखने को मिलेगा। प्रोफेशनली अगर आप अपने आप को एलिवेट करने की कोशिश कर रहे थे, आप सारी चीज़ों को बांधने की कोशिश कर रहे थे, समेटने की कोशिश कर रहे थे, परिवार को एकजुट करने की कोशिश कर रहे थे और नहीं हो पा रहा था, तो अब मैं आपको बता दूं कि वो परिस्थितियां आपके फेवर में आएंगी। माता पिता का सहयोग, बड़ों का आशीर्वाद आज के दिन आपके साथ बना रहेगा। गुरु का भी आपके साथ आशीर्वाद बना रहेगा, चाहे वो मेंटोर हो, आपका गुरु हो, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आप उनकी वैल्यूएबल राय को अपने जीवन में उतारेंगे तो आपके लिए परिस्थितियां और अनुकूल होती हुई नजर आएंगी। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं भी आज के दिन दूर होंगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।